नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। बड़ी खबर जम्मू कश्मीर से। जम्मू कश्मीर में डीडीसी चुनाव के नतीजे आ रहे हैं और BJP ने वहां पहली जीत दर्ज की है। श्रीनगर में BJP ने जीत का परचम लहराया है। श्रीनगर के बलहामा में BJP उम्मीदवार एजाज हुसैन जीत चुके हैं। जी हां, तो डीडीसी चुनाव में BJP ने अपनी पहली जीत वहां दर्ज की है। जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 के खत्म होने के बाद पहली बार वहां चुनाव हो रहे हैं। डीडीसी यानी जिला विकास परिषद के चुनाव हैं, जिसमें BJP ने अपना जीत का परचम लहरा दिया है। पहली जीत BJP ने वहां दर्ज की है। प्रदेश के दरअसल इतिहास में पहली बार परिषद का ये चुनाव हो रहा है, जिसके लिए कुल 280 सीटों पर यह चुनाव हुआ, जिसकी गिनती चल रही है। अब 2178 उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला आज हो जाएगा जम्मू कश्मीर में। लेकिन BJP के लिए ये चुनाव कई मायनों में महत्वपूर्ण है। दरअसल आर्टिकल 370 खत्म होने के बाद पहली बार ये चुनाव हो रहा है। ऐसे में जो gupkar गठबंधन है वो दरअसल BJP के साथ उनका कड़ा मुकाबला वहां देखने को मिल रहा है और जो शुरुआती रुझान सामने आ रहे हैं उसमें कुछ जगहों पर BJP को जीत हासिल हो रही है तो कुछ जगहों पर BJP और gupkar जो गठबंधन है वो कड़ा मुकाबला उन दोनों के बीच वहां देखा जा रहा है। बात अगर जम्मू की करें तो जम्मू में BJP साफ तौर पर उन्हें बढ़त वहां हासिल हो रही है रुझानों में, लेकिन वहीं कश्मीर में gupkar गठबंधन के साथ BJP उन्हें कड़ी टक्कर देती नजर आ रही है। फिलहाल ये शुरुआती रुझान है, आने वाले टाइम में जब नतीजे पूरी तरीके से साफ हो जाएंगे देखना होगा कि आखिर BJP किस तरीके से जम्मू कश्मीर में अपनी जीत का परचम लहराती है, जिसका दावा लगातार BJP के तमाम नेता अपनी रैलियों के द्वारा कर चुके हैं। आपको बता दें आठ चरणों में ये दरअसल मतदान वहां पर हुए हैं और भारी संख्या में लोगों ने इस बार मतदान किया है। ये गौर करने वाली बात है कि अब तक जम्मू कश्मीर में फिर चाहे वो विधानसभा चुनाव हो, लोकसभा चुनाव हो, जिस तरीके का मतदान वहां होता था वो दरअसल लोग डर के साय में वहां मतदान करते थे और बेहद कम वोटिंग परसेंटेज वहां देखने को मिलता था। लेकिन इस बार के डीडीसी चुनाव में जिस तरीके का मतदान वहां लोगों ने किया वो ये दर्शाता है कि किस तरीके से आर्टिकल 370 खत्म होने के बाद अब लोगों में कहीं ना कहीं आतंकवाद, अलगाववाद और ये तमाम तरह के जो डराने धमकाने के वहां की पार्टियों के तरीके थे वो अब खत्म होते जा रहे हैं। और ये साफ संदेश वहां के मतदाताओं ने इस बार चुनावों में दे दिया है कि अब वो नहीं डरेंगे। और यही वजह है कि जो वहां वोटिंग हुई है दरअसल इक्यावन प्रतिशत तक वहां वोटिंग इस बार हुई है, जो कहीं ना कहीं जो पहले वोटिंग हुई है उसके मुकाबले काफी ज्यादा है। और ये साफ संदेश वहां के लोगों ने दे दिया है कि कश्मीर में ग्रामीण लोकतंत्र को मजबूत बनाने की जो बुलंद आवाज है, उन्होंने वहां मुट्ठी भर जो अलगाववादी हैं, जो आतंकवादी हैं और जो देश विरोधी एजेंडे जो वहां हैं उन्हें पूरी तरीके से दफन कर दिया है, एक तरीके से कह सकते हैं अपनी वोटिंग के जरिए।
जिस तरीके से वहां मतदान हुए और जिस आ, मौसम में मतदान हुए, दरअसल इतनी ठंड वहां थी, वक्त जिला विकास परिषद के ये वहां मतदान हुए, लेकिन उसके बावजूद भी ठंड को दरकिनार करते हुए तमाम तरह की जो विरोध जिस तरीके का वहां हुआ, तमाम तरह के हथकंडे वहां आतंकवादियों के द्वारा भी अपनाए गए, लेकिन तमाम तरीके से और तमाम गतिरोध को दूर करते हुए वहां के लोगों ने, जम्मू कश्मीर के लोगों ने भारी संख्या में मतदान किया और नतीजा साफ तौर पर सामने आ रहा है। जिस तरीके से BJP को वहां वोट हासिल हो रहे हैं वो दर्शाता है कि सरकार ने जो फैसला लिया 370 को हटाने का, वो दरअसल लोग उससे खुश हैं। भले ही जो जम्मू कश्मीर के राजनीतिक दल हैं, जो विपक्ष है, वो भले ही आलोचना करते रहें, लेकिन इस बार साफ संदेश जम्मू कश्मीर की जनता ने वहां की जो राजनीतिक पार्टी है उन्हें दे दिया है। यानी जिस तरीके का वोटिंग परसेंटेज वहां रहा और जो चुनाव नतीजे सामने आ रहे हैं उससे ये साफ हो गया है कि अब वहां गणतंत्र नहीं बल्कि लोकतंत्र की जीत होगी और लोगों ने दरअसल विकास की जो कमान है वो अपने हाथों में ले ली है। आतंकवादियों को मुंहतोड़ जवाब अपनी वोटिंग के जरिए वहां दिया है और इस बार उन्होंने साफ संदेश दे दिया है कि दशकों से जो गुमराह करने वाली ताकत है, ये दरअसल मत जो था उनका, ये उसके खिलाफ था। आतंकवादियों को एक तरीके से साफ संदेश दिया गया है। आपको बता दें, हाल ही में जब BJP नेता शहनवाज हुसैन वहां उनकी रैली होनी थी, उससे ठीक पहले वहां ग्रेनेड मिला, यानी साफ तौर पर BJP को वहां पस्त करने की तमाम कोशिशें विरोधियों के जरिए की गई, लेकिन पूरी तरीके से मुंहतोड़ जवाब BJP ने वहां दिया और ये साफ संदेश वहां की अब जनता दे रही है कि दरअसल जो बीते सत्तर सालों से वहां का माहौल बना हुआ था, डर के साए में लोग जी रहे थे, अब वहां वैसा नहीं चलेगा। लोग घरों से बाहर निकलेंगे, अपने मत का प्रयोग करेंगे, लोकतंत्र को मजबूत बनाएंगे। ये साफ संदेश जम्मू कश्मीर के लोगों ने इन चुनाव के जरिए दे दिया है। यहाँ दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि जम्मू कश्मीर में चाहे छोटा चुनाव हो या बड़ा चुनाव हो, जम्मू कश्मीर भारत का वो महत्वपूर्ण अंग है जिसपे दुश्मन की नजरें टिकी रहती हैं, फिर चाहे वो पाकिस्तान हो या चीन हो, यानी पाकिस्तान से लेकर चीन तक की नजरें जम्मू कश्मीर पर टिकी रहती हैं। जम्मू कश्मीर में क्या गतिविधि चल रही है इस पर उनकी नजरें रहती हैं और आ, साफ है कि जम्मू कश्मीर में जो, जो चुनाव चल रहे हैं उस पर भी उनकी नजरें गड़ी होंगी। यानी जम्मू कश्मीर का जो चुनाव है वो कई मायनों में अहम है, ना सिर्फ नेशनल लेवल बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर भी आ, जो जम्मू कश्मीर का मुद्दा हो, चाहे फिर वो आर्टिकल 370 हटाना हो या फिर जम्मू कश्मीर का कोई भी चुनाव हो, तो, तो पाकिस्तान से चीन तक और अमेरिका तक की नजरें जम्मू कश्मीर पर टिकी रहती हैं। ऐसे में जो डीडीसी का ये चुनाव हुआ है ये कई मायनों में महत्वपूर्ण हो जाता है। फिलहाल जम्मू कश्मीर का जो ये चुनाव है और जो इसके नतीजे सामने आएंगे वो आने वाले वक्त में जम्मू कश्मीर की जो राजनीतिक दिशा है और दशा है वो तय करेंगे। लेकिन जो चुनाव नतीजे सामने आए हैं, BJP जो कि कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर में उतनी बड़ी पार्टी नहीं थी, लेकिन ये माना जा रहा है कि जब जिला विकास परिषद के नतीजे पूरी तरीके से सामने आ जाएंगे उसके बाद जम्मू कश्मीर में BJP एक बड़ी पार्टी बनकर उभर सकती है। लेकिन वहीं विपक्ष जो है, gupkar जो गठबंधन है जिसमें आ, कई तमाम नेता हैं, फिर चाहे वो पीडीपी हो, पीपल्स कॉन्फ्रेंस हो, Congress हो, सीपीआई हो, यानी ये जो तमाम पार्टी हैं ये अब एकजुट हो गई हैं। जब BJP से कड़ा मुकाबला नहीं होता, ये हमने देखा है पहले भी कि किस तरीके से विपक्ष इकट्ठा हो जाता है और जम्मू कश्मीर में भी वही हुआ है। आर्टिकल 370 के समाप्त होने के बाद ये तमाम जो पार्टियां थी जम्मू कश्मीर की वो एकजुट हो गई और इन्होंने फैसला किया कि वो दरअसल BJP के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे, जिसको लेकर ये जो gupkar गठबंधन है ये बनाया गया, इसका ऐलान किया गया और ये चुनाव में इस बार उतरा है। हालांकि gupkar गठबंधन ने पहले ये कह दिया था कि वो डीडीसी का चुनाव नहीं लड़ेंगे, लेकिन इसके बावजूद वो चुनाव में उतरे और अब जिस तरीके के नतीजे सामने आ रहे हैं वो साफ संदेश दे रहे हैं कि जम्मू कश्मीर की वो जनता है कहीं ना कहीं आर्टिकल 370 खत्म जो किया गया है उसके साथ है। जिस तरीके का मतदान वहां हुआ है, यानी जो स्थितियां हैं जम्मू कश्मीर में वो कहीं ना कहीं आर्टिकल 370 के खत्म होने के बाद जरूर बदली हैं। जिस तरीके का माहौल अब जम्मू कश्मीर में देखने को मिल रहा है, जो कि दूसरे भारत के ही दूसरे राज्यों में चुनाव के दौरान जो माहौल देखने को मिलता है वैसा ही माहौल अब जम्मू कश्मीर में इन चुनावों में देखने को मिला है। यानी अब स्थितियां अलग नहीं रह गई हैं, एक जैसी हो गई हैं, चाहे भारत का फिर वो कोई भी राज्य हो। तो जम्मू कश्मीर में पहले ये हालात नहीं थे, लेकिन अब जरूर हालात बदले हैं और कहीं ना कहीं आने वाले वक्त में स्थितियां भी जम्मू कश्मीर पूरी तरीके से बदल जाएंगी। जम्मू कश्मीर में जिस तरीके से आ, कह सकते हैं तो जिस तरीके से परिवार राज जम्मू कश्मीर में चल रहा था, चाहे वो फिर वो फारूक अब्दुल्ला के द्वारा हो या फिर महबूबा मुफ्ती के द्वारा हो, उसे खत्म करने की अब BJP ने ठान ली है और नतीजे सामने आ रहे हैं। हालांकि ये शुरुआती रुझान है जिसमें जम्मू में BJP को बढ़त मिल रही है, तो वहीं कश्मीर में दोनों पार्टियां यानी gupkar गठबंधन जो है और BJP है उनके बीच कड़ा मुकाबला देखने को मिल रहा है। अलग अलग चैनल्स पर दरअसल अलग अलग रुझान सामने आ रहे हैं, तो स्थिति अभी बिल्कुल साफ नहीं है, लेकिन आने वाले वक्त में जिस तरीके से नतीजे बिल्कुल साफ हो जाएंगे उसके बाद ये भी साफ हो जाएगा कि आखिर जम्मू कश्मीर पर इस बार किसका कब्जा हो रहा है। लेकिन BJP ने अपनी पहली जीत वहां दर्ज कर ली है। इसके बाद भी BJP के तमाम नेता ये दावा कर रहे हैं कि दरअसल एक बड़ी जीत जम्मू कश्मीर में वहां उन्हें हासिल होने वाली है। जम्मू कश्मीर के जो लोग हैं वो विकास चाहते हैं, वो वहां गुंडागर्दी, आतंकवाद, अलगाववाद नहीं चाहते हैं। तो BJP के नेता के बयान भी लगातार इन नतीजों को लेकर सामने आ रहे हैं। अनुराग ठाकुर का बयान सामने आया है, उन्होंने कहा है कि दरअसल जम्मू कश्मीर में जिस तरीके से BJP बढ़त बनाए हुए है उसमें उन्होंने लोकतंत्र की जीत बताया है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर के जो भाजपा अध्यक्ष हैं रविंद्र रैना, उन्होंने दरअसल कहा है कि ये बेहतर भविष्य के लिए लोगों ने मतदान किया है। आतंकवादियों की धमकी को दरकिनार करते हुए ये विकास को तेजी लाने के लिए मतदान किया गया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि मतदान की जो कामयाबी है उससे जम्मू कश्मीर में आतंकवाद और अलगाववाद अब खत्म होने जा रहा है। उन्होंने कहा कि चुनाव आयोग, उपराज्यपाल प्रशासन और सुरक्षा कर्मियों के प्रयास से ये बेहतर हो पाया है। यानी अब तक जो वहां चुनाव होते थे उसमें हमने देखा कि किस तरीके से चुनावों के दौरान वहां हिंसा की खबरें आती थी, लगातार आतंकवादी अलग-अलग जगहों पर हमला करते थे, लेकिन इस बार का जो चुनाव हुआ वो बेहद शांतिपूर्ण तरीके से हुआ है और उसका श्रेय कहीं ना कहीं सुरक्षा बलों को जाता है, क्योंकि सुरक्षा बलों ने जिस तरह की तैयारियां इस बार की और उसका एक दूसरा श्रेय ये भी है कि इस बार का जो चुनाव है दरअसल वो आर्टिकल 370 खत्म होने के बाद हुआ है। तो पूरी तरीके से जैसा कि हमने कहा कि जो पूरी तरीके से परिस्थितियां हैं वो इस बार बिल्कुल अलग है। चुनाव में बिल्कुल भी हिंसा देखने को नहीं मिली, लेकिन वहीं पहले के चुनाव थे जब जम्मू कश्मीर में चुनाव होते थे तो एक अलग ही माहौल देखने को मिलता था, हिंसा की खबरें लगातार वहां से आती थी, कई BJP नेताओं की हत्या की खबरें भी सामने आती थी। तो एक अलग चुनाव इस बार देखने को मिला है जिसका श्रेय कहीं ना कहीं वहां सुरक्षा बलों को भी जाता है। लेकिन आने वाले कुछ ही वक्त में ये नतीजे बिल्कुल साफ हो जाएंगे कि आखिर अब जीत का परचम जम्मू कश्मीर में कौन लहराएगा। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।